प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल studywithpradeep में। दोस्तों, टीजीटी हो, पीजीटी हो, केवीएस हो, डीएसएसबी हो, जेएसएससी हो, Tgt, pgt, Lt, GIC, इन सभी भर्तियों के लिए आपका सिलेबस, अगर आप सिलेबस को गौर से देखेंगे तो पूरा सिलेबस लगभग लगभग सेम है। 10 से 5% का डिफरेंस सब जगह पाया जाता है। तो studywithpradeep आप सभी लोगों के लिए, बायोलॉजी के जितने मित्र हैं उनके लिए हम टॉपिक वाइज practice paper लेके आ रहे हैं। यह टॉपिक वाइज practice paper आप सभी लोगों को दिया जाएगा। ये निःशुल्क है और इस निःशुल्क किसके साथ है? एग्जाम पॉइंट के साथ है। जो लोग हमसे एग्जाम पॉइंट परचेज कर चुके हैं उन्हें नाइन्टी नाइन रुपये में एग्जाम पॉइंट दिया जाता है। यहाँ पर देखिए लिखा गया है ओनली नाइन्टी नाइन रुपये। एग्जाम पॉइंट के साथ ये मटेरियल आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं। जो लोग हमारे साथ जुड़ेंगे, नाइन्टी नाइन रुपया पेड बैच है और इस नाइन्टी नाइन रुपीज़ में उन्हें एग्जाम पॉइंट्स, बूस्टर डोज और ये practice paper टॉपिक वाइज, हमारा उम्मीद है हम पूरी टॉपिक को कंप्लीट कर सकते हैं। दो महीने का हमें समय चाहिए, साठ दिन का समय चाहिए। टॉपिक हालांकि ज़्यादा है तो साठ से नब्बे दिन में हो जाएगा, चूँकि Jssc pgt का पेपर जल्द होगा, उसको ध्यान में रख करके इसे साठ से पैंसठ दिन में ख़त्म करने का टारगेट रखा गया है। पहला वीडियो आपके सामने है, आप सब कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसा लगा। Protozoa से संबंधित है और Protozoa का practice paper है आपके सामने। इन सभी क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़िए और इनका आंसर दीजिए। हाँ, दुख की बात यह है कि यह क्वेश्चन आपको सब इंग्लिश में ही मिलेगा और एक एनसीईआरटी चैप्टर वाइज जो practice paper है वह भी आपका वो पूरा हिंदी में मिलेगा, वो अलग से दिया जाएगा। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है और मैं उम्मीद करूंगा कि आप में से सभी लोग इसका आंसर दे सकते हैं। खुद का मूल्यांकन कर लीजिए कितना आप बेहतर तैयारी कर रहे हैं। पूछा गया alternation of sexual asexual generation is known as, कह रहा है alternation of sexual and asexual generation is known as, इन्हें क्या कहा जाता है? डाइजेंसिस कहा जाता है या मेटाजेंसिस कहा जाता है, मेटाफोरेसिस कहा जाता है या आपका डाईमार्फोसिस कहते हैं। तो सही आंसर होगा मेटाजेनेसिस होता है। ठीक है, ये मेटाजेनेसिस आंसर आपका हंड्रेड परसेंट सही है। इसे alternation of generation, alternation of sexual and asexual generation के नाम से जाना जाता है। ठीक, आगे बढ़ जाते हैं। सेकंड क्वेश्चन है what is meant by intercellular parasite. Intercellular parasite से आप क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। Parasite on the outer surface of body, ऐसा पैरासाइट जो बॉडी के आउटर साइड पे हो, सरफेस पे हो। दूसरा है पैरासाइट बिटवीन द सेल, जो सेल के अंदर पैरासाइट हो, सेल सेल के बीच में हो, या पैरासाइट इनसाइड द सेल, जो पैरासाइट इनसाइड द सेल होते हैं यानी सेल के अंदर होते हैं, उसे हम लोग इंट्रासेलुलर पैरासाइट कहते हैं। याद रखिएगा, एक होता है इंटरसेलुलर जो आउटर होगा और एक होता है इंट्रासेलुलर। तो इंट्रासेलुलर पैरासाइट किसे कहते हैं? तो इंट्रासेलुलर पैरासाइट ऐसे पैरासाइट होते हैं जो सेल के अंदर पाए जाते हैं। यहाँ पे चूंकि हम लोग Protozoa पढ़ रहे हैं।
What is a vector? Vector क्या है आपको बताना है। Disease transmitting host, natural reservoir of disease, non pathogenic parasite protozoa या पैथोजेनिक प्रोटोजोआ। तो आप कहेंगे डिजीज ट्रांसमिटिंग होस्ट, ये आपका सही आंसर होगा। जो डिजीज को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रांसफ़र करने वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं उन्हीं ऑर्गेनिज्म को वेक्टर के नाम से जाना जाता है। ठीक, अगला क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए Tgt pgt की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन का लेवल, अब क्वेश्चन सीधे सीधे रटा रटाया वाला नहीं आता है। वह क्वेश्चन एक सेकंड के लिए, वह क्वेश्चन आपसे अब ऐसे ही कॉन्सेप्चुअल बेसिस पे पूछे जाते हैं और इस क्वेश्चन को आप इसी तरह से याद करिए जैसे पूछा जा रहा है। ऐसी तरह के पेपर हम आपको दे रहे हैं जो आपसे प्रश्न इसी तरह का आजकल पूछा जा रहा है। ठीक है, देखिए क्या है, एक सेकेंड, प्रश्न को नीचे करें। हाँ देखिए प्रश्न क्या है, down stroke and recovery stroke, down stroke and recovery stroke are the two phase of, down stroke and recovery stroke are the two phase of movement of contractile vacuole flagellar movement. तो किससे संबंधित है? फ्लैजिलर मूवमेंट से संबंधित है। सही आंसर यही है कि फ्लैजिला के मूवमेंट के समय डाउन स्ट्रोक और रिकवरी स्ट्रोक का काम पड़ता है और दोनों फेज किसके होते हैं? फ्लैजिलर मूवमेंट के होते हैं। ये आपका सही आंसर है। ठीक है, अब इसके बाद आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ेंगे तो अगला क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से होगा कि क्वेश्चन नंबर फाइव, आप इसको आंसर दे दीजिए। यहाँ पे थोड़ा छोटा कर दें, आपको दिखेगा पूरा तब। ठीक है, कह रहा the presence of slender pseudopodia, the presence of cylinder, the presence of the presence of slender pseudopodia with the interlocking branches to form a network of the characteristic feature of the order. कह रहा किस ऑर्डर का यह कैरेक्टरिस्टिक फीचर है कि यहाँ पे सिलेंडर स्यूडोपोडिया पाए जाते हैं। जेएसएससी का जब आप सिलेबस देखेंगे पीएचडी का तो उसमें स्पष्ट लिखा गया है कि पेपर का लेवल, सब्जेक्ट के पेपर का लेवल आपका पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का होगा, यानी पेपर आपका बेहतरीन आने वाला है। तो इसलिए आप प्रश्न को भी बेहतरीन प्रैक्टिस पेपर में लाइए। तो यहाँ पे होता है फोरामिनिफेरा, ठीक है, फोरामिनिफेरा जो है ये आपका सिलेंडर स्यूडोपोडिया होता है और इंटरलॉकिंग ब्रांचेज की तरह पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है contractile vacuole is noticed among amoeba is. फिर से देखिएगा, contractile vacuole is noticed among amoeba amoeba in fresh water. अगर अमीबा फ्रेश वाटर में है तो वहां पे हम किसको देख सकते हैं? कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल को देख सकते हैं। One celled animal produce by, one celled animal reproduce कैसे होते हैं, यानी एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म का जन्म कैसे होता है, ये आपसे पूछा जा रहा है कि one celled organism reproduce by, तो आप बताएंगे बाई स्प्लिटिंग, जिसे हम लोग कहते थे फिजन। कहीं कहीं पे क्लास टेन में अगर आपने एनसीईआरटी को पढ़ा है तो इसे फिजन के नाम से जाना जाता है। ठीक, ट्वेल्थ में भी फिजन लिखा गया, लेकिन यहाँ पे फिजन ना कह कर स्प्लिटिंग शब्द यूज किया गया है जो कि आपके पेपर का हिस्सा है।
ये सभी पेपर में या तो कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछे गए हैं या एग्जाम में बन सकते हैं या इनमें टर्मोलॉजी का डिफरेंस है, इसलिए आपसे प्रश्न रखे गए। प्रश्न कैसे हैं, इसका लेबल क्या है, आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। आपके कमेंट का इंतजार है। और हमारे एग्जाम पॉइंट को आप ज़रूर परचेज करिए, चूँकि एग्जाम पॉइंट आपके पास हंड्रेड की नियर अबाउट पचास हिंदी की, पचास इंग्लिश की एग्जाम पॉइंट है, लेकिन उसके अलावा वो सौ रुपये में दिया जा रहा है। उसके साथ आपको एन सी ई आर टी के सभी प्रैक्टिस पेपर दिए जा रहे हैं, आपको एन सी ई आर टी हिंदी के प्रैक्टिस पेपर दिए जा रहे हैं और साथ में आपके जो है ये वाला टॉपिक वाइज प्रैक्टिस पेपर दिया जाएगा। मैं स्पष्ट शब्दों में बता दूं, टॉपिक वाइज प्रैक्टिस पेपर अभी टाइपिंग में है, बाकी जो चीज़ें प्रिपेयर्ड हैं वो आपको बार बार भेजी जा रही हैं। जो प्रिपरेशन चल रही है वो आता जाता है, मटेरियल भेजा जाता है। कुछ लोगों का मानना है कि हम सारा मटेरियल एक साथ दे दें, तो हम स्पष्ट शब्दों में पहले दिन से लेकर के आज तक ये बात कहते आए हैं कि एक साथ पूरा मटेरियल हम देने में सक्षम नहीं है, एक साथ हम पूरा मटेरियल नहीं दे पाएंगे। आप चैनल से जुड़े रहिए, हम धीरे धीरे आपको चीज़ों को प्रोवाइड कराते रहेंगे, ठीक है। या जो मटेरियल है आप कहीं पे देख लीजिए, कोई भी मटेरियल आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ में नहीं मिल रहा है किसी चैनल पे। हम आपको टाइप करवा के दे रहे हैं अच्छी अच्छी कोचिंग का व्हाट जो आपको मटेरियल मिल रहा है बाईस सौ, इक्कीस सौ, तेईस सौ, उन्नीस सौ का मटेरियल मिल रहा है। और उस मटेरियल में इतना ही नहीं है, वो मटेरियल हैंड राइटिंग है और हम टाइप करवा करके आपको दे रहे हैं। इसके बावजूद भी आपको लगता है कि नहीं एक साथ सब दे दिया जाए, भाई एक साथ नहीं प्रिपेयर्ड है कैसे दे दिया जाए। आपकी इच्छा हो तो आप जुड़िए, जैसे जैसे प्रिपेयर होके आता रहेगा दे दूंगा। मैंने आपसे तब भी कहा था कि मैं कोर्स पूरा कर दूंगा, कर दूंगा। पेपर से पहले आपका एक एक टॉपिक कंप्लीट होगा, सबका प्रैक्टिस पेपर कंप्लीट होगा। अब पेपर नहीं हो तो ये मेरी गलती नहीं है, ठीक है। आगे की दिशा में बढ़ जाएं तो अगला प्रश्न आपके सामने कुछ ये है कि the contractile vacuole in protozoan is chiefly concerned with the process of, तो इसे कहते हैं ऑस्मोरेगुलेशन। क्या कहा जाता है? ऑस्मोरेगुलेशन कहा जाता है। Food capture is the function of, food capture किसका फंक्शन है? तो is the function of reticulopodia. किसका? रेटिकुलोपोडिया का जो फंक्शन है वो फूड कैप्चर का है। चूंकि यहाँ पे ऑप्शन जो दिए गए फूड वैक्यूल नहीं कैप्चर करता, आई स्पॉट कैप्चर नहीं करता, पैरामाइलान के रूप में स्टोर होता है, तो रेटिकुलोपोडिया जो है आपका सही आंसर हो जाता है, ठीक है। Karyosome consist of two material. Karyosome में दो मटेरियल पाए जाते हैं। What is the achromatic substance present in it, इसमें कौन सा एक्रोमेटिक सब्सटेंस पाया जाता है? तो आप कहेंगे पैरामाइलम। क्या पाया जाता है? पैरामाइलम एक्रोमेटिक सब्सटेंस के रूप में यहाँ पे पाया जाता है। The cell of the Polystomella is made up of, Polystomella की सेल किससे बनी होती है? The cell of Polystomella important question KVS में पूछा जा चुका है पहले। पॉलीस्टोमेला में किससे बना होता है? तो आप कहेंगे कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। किससे बना होता है? कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। और उसके बाद यहाँ पे सिलिकॉन है, आपको बताना सिलिकॉन की मेम्ब्रेन किसमें पाई जाती है, आपको किस protozoa में सिलिकॉन की मेम्ब्रेन पाई जाती है आपको बताना है। और काइटिन की मेम्ब्रेन किस जो है ग्रुप ऑफ किस किंगडम के मेंबर में पाया जाता है आपको बताना है।
Cytophage is a found in, cytophage found है, पाया जाता है, कहाँ पे पाया जाता है, किसमें, किसमें पाया जाता है, तो आप कहेंगे साइटोफेज जो है पैरामीशियम में पाया जाता है। जो पैरामीशियम का माउथ होता है तो उसी को साइटोफेज कहा जाता है, यानी सेल का मुख। The locomotory organelles of the foraminifera are, foraminifera में लोकोमोटरी आर्गन क्या होगा, तो आप कहेंगे रेटिकुलोपोडिया होता है। फोरामिनिफेरा में जो आर्गन होता है मोमेंट का, वो कौन होता है, रेटिकुलोपोडिया होता है। The function of contractile vacuole is increased when, the function of contractile vacuole is increased in, किस समय ये बढ़ जाता है, व्हेन, जब, कब बढ़ता है आपको बताना। The function of contractile vacuole is increased them when, कब ये बढ़ जाता है। It is needed to remove waste product, it is stopped feeding, the cell membrane is permeable to water. सही आंसर होगा the cell membrane is permeable to water. ठीक है, आगे बढ़ जाइए। Contractile vacuole in protozoan serves the function of, contractile vacuole जो है प्रोटोजोअन में किसका काम करता है, तो ऑस्मो रेगुलेशन का कार्य करता है। What would happen, what would happen if some fresh water protozoa are placed in the medium of high osmotic potential. कह रहा क्या, कौन सी घटना घटित होती है जब फ्रेश वाटर प्रोटोजोआ को उठा करके हाई ऑस्मोटिक पोटेंशियल कंसंट्रेशन में रख दिया जाता है, तो उसमें कौन सी घटना घटित होगी, ये प्रश्न आपको इसका आंसर बताना है। प्रश्न का आंसर होगा the contractile vacuole undigested food particle. Contractile vacuole जो है अनडाइजेस्टेड फूड पार्टिकल को डाइजेस्ट नहीं करेगा। When we transfer a protozoan living in sea to fresh water medium, कह रहा है जब कोई प्रोटोजोआ कहाँ पे है, लिविंग इन सी, सी में है और उसे फ्रेश वाटर में भेज दिया जाए तो क्या होगा। It enlarges but shrink again, कह रहा पहले तो ये फूलेगा और बाद में क्या होगा, सिकुड़ जाता है। It if marine protozoa is placed in fresh water its body will, कह रहा अगर मैरीन प्रोटोजोआ को हम लोग कहाँ पे रखते हैं, फ्रेश, फ्रेश वाटर में रख देते हैं, तो ये क्या करेगा, श्रिंक करेगा, पहले फूलेगा और फिर बाद में श्रिंक कर जाएगा। ऊपर वाला भी प्रश्न सेम। अगला, cilia is para, cilia in paramecium arises from, cilia paramecium में कहाँ से एराइज होता है आपको बताना। Cilia in paramecium arises from, cilia paramecium में कहाँ से उत्पन्न होता है, इस बात का आंसर आपको बताना है। आप कहेंगे बेसल ग्रेन्यूल से। कहाँ से उत्पन्न होता है, बेसल ग्रेन्यूल से उत्पन्न होता है। Bioluminescence represent by, bioluminescence represent करता है, किसको रिप्रेजेंट करता है, तो आप कहेंगे नेक्टिलुका को। किसको, नेक्टिलुका को जो है बायोलुमिनेसेंस को प्रेजेंस करता है। बायोलुमिनेसेंस मतलब होता है कि आर्गन ऐसा जो इमिट लाइट करता है, लाइट को इमिट करता है, उसे बायोलुमिनेसेंस कहते हैं। Sub cellular physiological division of labour occurs in, sub cellular physiological division कहाँ पे पाया जाता है, तो आप कहेंगे प्रोटोजोआ के मेंबर में पाए जाते हैं।
Class Sporozoa includes parasitic protozoa in which locomotory organelles are. बताइए, class Sporozoa includes parasitic protozoa in which locomotory organelles are. यहाँ पे कौन सा लोकोमोटरी ऑर्गेनेल पाया जाता है? तो कोई लोकोमोटरी ऑर्गेनेल नहीं पाया जाता है और यहाँ पे लोकोमोटरी ऑर्गेनेल एब्सेंट होते हैं क्लास स्पोरोजोआ में। Locomotion in young sporozoa is by, अगर स्पोरोजोआ यंग है और उसे मूव मतलब लोकेट होना है, लोकोमोशन करना है, तो किसके द्वारा लोकोमोशन करता है? तो आप कहेंगे ग्लाइडिंग के द्वारा। किसके द्वारा? ग्लाइडिंग के द्वारा लोकोमोशन करता है। An example of sporozoan is, sporozoan का एक उदाहरण बताइए। तो स्पोरोजोन का जो एग्जाम्पल होता है वो क्या होता है? मोनोसिस्टिक्स होते हैं। कैसे होते हैं? मोनोसिस्टिक्स होते हैं। Which of following do not have locomotory organelle, कौन ऐसा है जिसमें लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स नहीं पाए जाते? तो आप कहेंगे स्पोरोजोआ में लोकोमोटरी ऑर्गेनल नहीं पाए जाते। Trichocyst are found in, trichocyst किसमें पाया जाता है? तो आप कहेंगे ट्राइकोसिस्ट पाया जाता है एक्टोप्लाज्म ऑफ पैरामीशियम, पैरामीशियम के एक्टोप्लाज्म में ट्राइकोसिस्ट पाया जाता है। The primary grouping, the primary grouping of the grouping of the protozoans is based on their, the primary grouping of the protozoans is based on their mode of feeding, locomotory organelle. कह रहा है कि प्रोटोजोआ को किसके आधार पे बांटा गया है? तो आप कहेंगे लोकोमोटरी ऑर्गेनेल के बिहाफ पे प्रोटोजोआ को क्या किया गया, डिवाइड किया गया है दो ग्रुप, सॉरी कितने, चार क्लास में। Class Mastigophora include the protozoa in which locomotory organelles is. Class Mastigophora include the protozoa in which locomotory organelles is, कैसा होता है? फ्लैजिला होता है। क्या होता है? फ्लैजिला होता है। मैस्टिगोफोरा में कौन सा लोकोमोटरी ऑर्गन पाया जाएगा? फ्लैजिला पाया जाएगा। The phylum protozoa is divided into sub phyla on the basis of their, क्या रहा जो फाइलम है फाइलम प्रोटोजोआ उसे कितने सब फाइलम में डिवाइड किया गया है, किस बेसिस पे, यानी आधार क्या रखा गया था, तो उन्हें डिवाइड करने का आधार रखा गया लोकोमोटरी ऑर्गेनेल या locomotory structure. Proterospongia, Proterospongia is include in the, Proterospongia इसके अंतर्गत आता है कोनोफ्लेजिलेटा के अंतर्गत, फ्लैजिलिडा के अंतर्गत आता है, कोनोफ्लेजिलिडा के अंतर्गत आता है। Volvox is included in order, Volvox included in order, किस ऑर्डर के अंतर्गत वालवाक्स को रखा जाता है? तो आप कहेंगे फाइटोमोनाडिडा के अंतर्गत वॉलवॉक्स को रखा जाता है। Ceratium is included in the order, keratin Ceratium is included in the order, Ceratium किस ऑर्डर के अंतर्गत इंक्लूड होता है? तो आप कहेंगे डाइनोग्लेलिटा के अंतर्गत। लॉज लॉस डिस्कवर्ड दैट, लॉस ने किसको डिस्कवर किया था? तो लॉस डिस्कवर्ड किए थे एंटअमीबा हिस्टोलिटिका काजेज अमेबिक डिसेंट्री। एंट इन्होंने डिस्कवर किया था कि एंटअमीबा हिस्टोलिटिका जो है ये एंट किसको अमेबिक डिसेंट्री को काज करता है। ठीक, अगला है grand old man of the intestine is, grand old man of intestine किसे कहा जाता है? तो आप कहेंगे जियार्डिया को। किसे कहा जाता है? जियार्डिया को ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है। The disease causes by the infection of trichomonas, disease causing by the infection of trichomonas, तो आपका हो जाता है कौन से यहाँ पे? ट्राइकोमोनासिस। वह रोग क्या कहलाता है? ट्राइकोमोनासिस कहलाता है। ट्रिपाली स्टोन, ट्रिपाली स्टोन का पाया जाना किसका सामान्य लक्षण है? तो आप कहेंगे रेडियोलेरियन का। किसका? रेडियोलेरियन का ट्रिपाली स्टोन का पाया जाना सामान्य लक्षण है। Balantidium of housing the intestine of, Balantidium in housing the intestine of, Balantidium किसके इंटेस्टाइन में रहता है, यानी किस मेंबर के इंटेस्टाइन में रहता है बेलेंटीडियम? तो आप कहेंगे सभी के, मैन के भी, पिग के भी, सीप के भी और किसके, फिश के भी, सभी में पाया जाता है। प्रोटोजोअन्स विद स्यूडोपोडिया, प्रोटोजोआ जिसमें स्यूडोपोडिया ऑर्गेनेल पाए जाते हैं जो कि लोकोमोटरी ऑर्गेनेल है, कहाँ पे होते हैं? तो आप कहेंगे कौन सा स्यूडोपोडिया किसमें पाया जाता है? सार्कोडिना में। किसको? सार्कोडिना में। और विच प्रोटोजोअन्स रिजेंबल्स, कौन सा protozoa, which protozoans resembles the ancestor from far far from which of the plant and animal involve. कह रहा कौन ऐसा है जो दोनों के लक्षण को रखता है? तो यूग्लीना है, ये प्लांट के भी लक्षण को भी रखता है, यानी ऑटोट्रॉपिक भी होता है और लाइट के रहने पे, और लाइट नहीं रहती तो हेट्रोट्रॉपिक जैसा बिहेवियर करता है। Schüffner dots of patient of malaria are found, Schüffner dot malaria में कहाँ पाया जाता है? तो आरबीसी पे दिखाई पड़ता है और यहीं से हम अंदाज़ा लगा लेते हैं। तो प्रोटोजोआ की एक टॉपिक का, यानी सिर्फ protozoa general characteristic feature, protozoa के क्लासिफिकेशन से रिलेटेड इतना आपका एक प्रैक्टिस पेपर हो गया। अब इसके बाद प्रोटोजोआ से ही संबंधित जैसे वहाँ पे जो मेंबर दिए गए हैं जैसे पैरामीशियम, यूग्लीना, इनके भी हम क्वेश्चन अलग से करेंगे। इस तरह से हर टॉपिक का क्वेश्चन आपको मिलता जाएगा। मुझे भरोसा है कि आपको इसका लाभ अवश्य मिलेगा एग्जाम में। फिर भी आप जुड़ें और अपने मित्रों को जोड़ें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपका भी लाभ हो सके, हमारा भी लाभ हो सके। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।